तो आज हम करेंगे आज क्या करेंगे बच्चों अज करेंगे और पिता वेश्ट्वेन रिटिन बाई पार्सी बेशे शेली ठीक है यह देखो पीबी शेली इसका पूल नेम क्या है पार्सी बेशे शेली क्या हुआ एक बार एक इंटर्वियू में एक इंटर्वियू ने पुछा था मेरे दोस्त को मेरे एक दोस्त इंटर्वियू दे निकले गया और केवियस का था और उसमें वहाँ पे यह पूछे थे कि उनको यह पूछा था कि आपका फेवरेट पोईट कौन है तो उन्होंने बोला कि पार्सी बैशे शहली है बीबी शहली है क्या फूलफाम है तो बोल दिया पार्सी बैशे शहली इस्पिलिंग बताओ आप जो इस्पिलिंग बताया तो पार्सी तो सही बताया शेली भी सही बता लेकिन बैशे जो से गलत बता दिया ठीक है तो आपको ध्यान रखना ह तो चलिए है आप हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे चलते शूरी करेंगे ठीक है तो क्या लिखा है ओ वाइल्ड वेस्ट ट्विंड दाव ब्रीद अप अटम बिंग्स वेस्ट ट्विंड समुद करते कहते है ओ वाइल्ड वेस्ट ट्विंड दाव ब्रीद अप अटम स्विंग्स दाव फ्रॉम हूस अन्सीन प्रेजन्स दालीब्स देड आर ड्रिवेन लाइकोस फ्रॉम अन एंचेंटर फ्रेंग्स देखो हमने इस प्रेंग्स का फॉम्स के बड़े में नहीं बताया तो अगर हम इस प्रेंग्स का फॉम्स के बड़े में बताते हैं यह पॉम्स फाइब केंटोस में लिखा गया है यह है नमबर एक केंटो यह है नमबर दो केंटो यह है तीन नमबर केंटो चान नमबर पाच नमबर ठीक ठीक आब है हर 캜ड चोज फोर्टीन लाइंस का होता है आए, दो, तीन, चार, आध, चेसे, शाथ, आठ, नो, दस, क्यारग, बारह, तेरा, चौदा तो फोर्टीन लाइंस का है यह अब जो फोर्टीन लाइंस का है तो हम हरी कैनटो को क्या स्वोनेड बोल साकता है यह फाइब तो फॉर्टिन लाइइट लाइन्स मेन और उसमे प्रोब्लेम राइज उसमे में प्रॉब्लीम में क्या है रुब्लियूट में लास्ट कॉपलेट में value how. तो इसमें वह ऐसा कुछ problem solution इसमें कुछ नहीं है तो किसी को एक address करके सम्मूधित करके लेखी गए तो इसे ओड कहते हैं इसको आम sonnet नहीं कहते हैं अब यह जो ओड है यह लिखी गए है तर्सरीमा इसमें लिखी गए है और यह ट्रिपलेट का मात्रा पर एद्दको त्री लाइन पर लिखी गई है त्री लाइन पर लिखी यह है त्री लाइन पर लिखी है ठीक और इसका जो rhyme scheme क्या है A, B, A, B, C, B, C, D, C, D, E, D, C, C ठीक आईसे और इसका जो themes है ओधीम्स हम दो पार्ट में डिवाइट कर सकते हैं और हम सब कुछ पताएंगे पहले हम poem को एक पर लेता है क्यों है ना दोस्तों चलो सुरू करते हैं विद्व वे स्टुट्ट मी इट को समुद्ध किया पहले में Oh wild west twin, अरे Oh wild west twin The breath of autumn's being, the from most unseen presence, the leaves dead, are driven like ghosts from an engine in thing Hey wild west twin O wild west twin While का मतरप कहा है यह हमें face तुम छो leaves यान जो पतिया होते हैं, मित पतिया होते हैं, पेर उसे जढ़ जाते हैं ОчolMZ में उन्हें इसी त़रीक से अपने साथ ले जाते हो आर्डरीबल ले जाते हो कैसे like ghost RicePROMEN, EncheOr, Fling Encheodore मत्ता का जधुगर्ण जैसे की एक जधुगर अपनी जदु से अपनी मंत्रों से जो घोस्ट होते है भूथ होते है उनको भगा देता है या फिर ले जाता है तुम जो ए पतिया है यह सुखे सरी कली पतिया है इसको जो निचे जंगल में पड़ी है तुम अपने साथ उसको बिल्कुल उसी तरी इसके से ले जाता है जैसे कि जदुगार भूतों को अपने जदु से ले जाता है unseen presence यानि तुम दिखाई नहीं देते है जिसी तरह भूत दिखाई नहीं देते है तुम उस जैसे उस भूतों को ले जाते हो दिखाई नहीं जाते हो तुम ऐसे ही पतिया को ले जाते हो नेक्स तन जा यलो औंड ब्लक,पेल,ग्टिक रेड़ यलो है किस तरीका है यलो है पिली है ब्लाक हैऑ के पतीत होते हैं जैसे कि एक छूत के रोक से वगी यानि ईसे तो यासी कि कोई छूट से रोक से जो भीध है किसर माधिय चली जाती है और लोग माधिय चली तरह से जो यौल ब्लाइक पेल है टिक्रिय ठोपा त्य आ है टुम्हारा साथ दोरिच चली जाते हैं ऊधाए कि है we is twin तुमने ले जाती हो कहा दीयर dark wind drivet उनके जो ड़कविन फ्रिवेट यानि उनके जो जमीन के अंदर उनके ले जाते हो अनके बä्ट पर ठर्क प्लॉध ऐसर्दिया है जाता है उनको तुम और जमीnd में नीकुम करता हो वो जो बीजे इधर उतर बिखा जयते है वो जो चले जयते है ठीक है The wing seats where they lie cold and low It's like a corpse within its grave until thine azure sister of string shall blow The wing seats यानि की उर्ते हुए seats पांखो वालो seats जो वीज तुम्हेरे साथ उर जाते है where they lie cold and low वो जमीन में ठने जमीन में नीचे जाके सो जाते है उचिस तरीके से जैसे कि इस लाइक कॉप्स within its grave जैसे कि कोई कॉप्स नी लास यानि मिर्स शड़ी है वो अपने कवर में जाता है लेट जाता है कवर में जो मिर्स सो जाता है वो बिल्कुल ऐसे ही तुम उन बिजो को अपने साथ ले जाते हो और जमीन में दफन कर देता हो अंटिल दैन अजियों सिस्टर आप स्प्रिंग सेल ब्लो अब तब तक उस जमीन में दफन रहता है जब तक की तुम्हारे जुस सिस्टर है स्प्रिंग बसंध्रिंग को जब तक तुम्हारे जुस को नहीं जुत आते है कैसे हार क्लेरियन ओवर दा ड्रीमिंग अर्थ तो क्लेरियन एक हमेशा बात जा ओवर दा ड्रीमिंग अर्थ तो बिल्कुल आईसे ही ओ उन्हें जगाती है सुई धर्ती में से उनको पुकरती है कौन स्प्रिंग कि इनको बिजो को and feel driving sweet birds like flocks to feed और उनको बिल्कुल जो धर्त है तो दार्फ यनको निकी बेल्कुल उस ही तरह से वोट बहुत कर ने कि यह मैंदन में ले आते हो उनको उस इस vor दो इन विजो को बहार निकालती है तो पुड़ी पित्वी बेलकूल उसी तरह से उननेनी गलियों से छोड़ी छोड़ी पदो से भढ़ जाता है इन लिभिंगोस अन ओरर्स प्लेइन अन हिल और उनसे जो छोड़ी छोड़ी पदे है और उनकी जो विजने प्रकर के रंग है उन फुलों के उन कलेओं के उन पधों के उनकी जो सुगंध है उनसे इस सभी मैदान और पहरिया भर जाता है यानि पूरा जो बाताबरन है एकडम जीबित होता है वाइल स्पिरिट्ट विजयर बीचता है वाइल स्पिरिट्ट के उन कि और तो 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 तुम जा सकते हो और रुकपी नियों समय सहा भी तो चलते रहते हो तो यहां से कहते है कि destroyer यहीं तुम बिनाश करने वाली हो और प्रिजरबर यहीं तुम रक्षा करने वाली हो तो बिनाश भी करते हो रक्षा भी करते हो here or here सुनो ओ सुनो प्रिजर इसलिए कहा है वह उन विजो को तेज हाओ के साथ यहीं आपने साथ बुड़ा के लिए जाते हैं उसलिए प्रिजर प्रिजरबर इसलिए कहा थे कि वह उन विजो को जमीन में तफन कर देते हैं जिससे spring season में फिर से कली और छोटो-छोटो के होगाते है जैसे पिध at कि यहां क्या है अपंआप स्ट्रोफी है और इसमें अलीट्रेश्ण भी है अब इसमें हमने किव इसको आपोस्ट्रोफी बोला कियो हमने इसमें अपोस्ट्रोफी कैसे देखा वो बताएंगे थोड़ा से देखो ओ व्लेटर्द व्लेटर्वoff करंद गया क्वैस्टवएट मतूलो मतूलो मतुन हैš, य। ऐसा एक आपोस्ट्रोफी ुसको करते हैं तो इसको क्या बोल दे अपोस्ट्रोफिक कहते है ठेक अब हम इसमें अलिटरेशन कहा रहा है अलिटरेशन की मतलब कहा है रिपीटेशन रिपीटेशन अब कॉंसोनेंट साउंड तो यह फिर ओ वाइल डबलू का साउंड फिर से आया वैस्ट वाइन देखो बर बर गया इसलिए हम इसे अलिटरेशन कहेंगे ठेक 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 दव ब्रीट अटमस बिंग दव फ्रम उस आंसें प्रेजेंस तालिफ स्टेट अर्डिवन देखो इसमें क्या है इसमें पूरा जुस्ट्रोफिकेशन क्या गया है यह वेस्ट वाइन को क्या एक परसन की तरह ट्र इसमें क्या है इस तarted है अब बोलोगे क्यों इसको हम इंपर्शन का क्या मतलग है इंबर्षिन मतलब है कुछ इंभर्ट हो जाना जैसे कि यह लिफ्ट जो है न वो इसको याव बैटना था और जो डेट है ना और इस प्लेस्त प्लेस्स में बैठना था ठीक है यह ऐसा होना चाहिए था, Unseen Presence, The Dead Lips, Dead Lips, Did Lips, लिफ्स देड है क्या होता है, देड लिफ्स बलो ना, लेकिन, पुएट जो हम मतला, पुएम जो है ना, वो उसको सुनने में अनन्द लेने के लिए, एक रिदम, एक बहुत सा सूरिला बनाने के लिए हम ऐसा कट तो, लिफ् ठीक ठीक चलो अगले पर अगला सेंटेंस पर देखेंगे like are driven like host from an enchanter fling like किस के तरह एक enchanter fling के तरह एक enchanter एक जादूगर जैसे भूत को भगाती है वह से तो like ये like यूज़ कर दिया भूतों की तरह जादूगर की तरह भूतों की तरह तो ये क्या होगा ये होगा सिमीली क्या होगा ये सिमीली बोलो हां हां अगला स्वाद यो लो black and pale and hectic red pestilence striking multitude इसमें क्या है पता है किसी को देखो ए अलिटरेशन है आप बोलो के क्यों यहां कौनसा साउंड रिपीट हो रहा है अलिटरेशन बना दी अपने देखो ध्यान से देखो pestilence s sound striking s sound multitude s sound तो हर सब्त में s sound का रिपीट हो रहा है ना तो इसलिए हम इसको भी अलिटरेशन में डाल देंगे चलो चलो देखो the wing seeds देखो क्या बोल दिया seeds को बोले दिया पंखाव वाला seeds क्या तो ये क्या होगा ये metaphor हो गया where they like old and low each like a cops within your scripts देखो फिर से बोल दे लाइक कोप्स जब हम लिखे के लाइक कोप्स लाइक के लाइक के घोस्ट तो हम इसको हम क्या बोलेंगे इसको हम seemingly बोलेंगे बोल दिया था आपको पता होना चाहिए दाइन as your sister of spring shell यह क्या बना दिया फिर से एक अंटी बना दिया sister बना दिया तो यह क्या हो गया personification यह पर भी देखो atoms being atoms का atoms का यह बना दिया तो इसलिए personification हो गया यह भी personification हो जाएगा चलो आगे ढूंते हैं अब देखो harcarion over the dreaming earth harcarion यह क्या harcarion बोल दिया तो यह क्या हो गया यह मेटाफोर हो गया over the dreaming earth आथ को क्या आथ क्या आथ dream देखता है यह क्या हो गया personification हो गया driving sweet birds like flocks to feed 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 a kia ho gaya a simili ban gaya phir kia hai with living hues and odors plain and hill wild spirit which are moving everywhere destroyer and preserver kia likhaa hai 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 destroyer and preserver eek bahto destroyer bool diya phir preserve bool diya eek kaise ho gaya bool rhai ki tum bhi dhuang shukari ho tum siriti kartat ho eek kaise ho gaya to eek kya hai hum hum ko dimakha jai ga na jho dimakha jai ga o kya ho gaga o paradox banega thik hai to eek paradox ho ee dhaar oh hiar hiar oh hiar eek kya hai aliteration hai phir say ki sound bar bar gobo yao chalo aglast dungeon jat tkartate hai aap dhekho first kento me kya hoa o o s twins ka power bola jay uus ka power kya hai o prithi vee ke oopar kya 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 kama kata hai prithi vee ke oopar kaisa kaisa kama kata hai eek sab kuch bola first kento me second me asman me o s twins ka kya kya power hai are dhekho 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 is me kya hai is me on earth pa pa ko kaha lieko इनको क्या impact है इस first canto में ये बोला दिया अब second canto में हवा की उपर आस्मान में आस्मान में क्या impact on sky आस्मान में कैसे ए impact होगा आस्मान में ए कैसे काम करता है और third canto में impact on sea स्मुद्र के उपर इसका प्रभवाट कैसे काम करता है इसको बारे में बताया गया है किसको उपर स्मुद्र की उपर तो चलो सेगेंड केंटू की बात करते हैं अब देखो यहाँ पर वो कभी कहता है कि चो ओस्ट्विन है किस प्रकाट से ओस्ट्विन आस्मन से धर्तिकों बैते है इसनी मतब धारा हा कि मीट देश्टि पिसकाइस कमोशन बादलों में यो हलचल होते है जब वो लहरते है तो के बादलों में वो हलचल होता है जब वो बैती है बादलों में हलचल होता है जैसे किया हो जैस感じ लूजे क्लाउड्स हां कि आर्थ के ढल Azure ले हो गए और इधरो तर विखा जाते हैं आर्थ अचिकें लिप्स ऑगिज़े उसी तरीके बिछार जाते हैं जाईसे कि nine Returns जाड़ जाते हैं उसी तरह के से अलाग हो जाते हैं सरीगर्य पत्तिया पिर से अलाग हो जाते हैं उस तरीके से जैसे आस्मान में बाद लोग को अलग कर देते हैं शुक फम टेंगल बाउज ऑफ हेवेन और ओशयन अब यहां कभी कलपना करते हैं कि मान लो एक बहुत बड़ा पेर है जिसके शाखा एक ओशयन में जिसके कि जड जो है ओशयन में जो शाखा जो है वह बादलों में है तो तो ऐसे लगता है कि उन विशलों शाखा उससे जो बादल है वह तूट के गिर रहा है जैसे कि तीर से पत्तिया गिर रहा है ठेक ठेक टेंगल में उलग जाना ठेक अब देखो यह बर जो है लुज क्लाउड लाइक आर्स्टिकें लिप्स लाइक आर्स्टिकें लिप्स क्या होगा यह से मिली बेल्कूल सही अगला पर चलो एंजल्स अप रेन अन लाइटिंग देयर आर स्प्रेड ऑन ब्लू सार्पेस अफ दाइन एरी सार्ज का में आकास में चलने मुली तीज हवा कभी कहता है कि जब उपर आकास में एंजल्स अप रेन लाइटिंग बादल टक रहते हैं नीचे गिरते हैं जैसे कि लग रहा है कि पाने के बरसात के और बिजली के देवता है वह क्या अपने आपको नीचे नीचे गिरते हैं जब बादल एक तुस्त्री से टकरा पर है यह बरसात और भीले के आने के सुचना है लाइक ब्राइट एयर आपली और फिर जो बादल है ब्लू सर्फेस आसमन के जो नीली सर्फेस है उस पे हाव के दौरन तेज हाव के दौरन चलते है अब देखो आगले क्या है ऐसे लाइकता है कि जीस तरह मेनात जो होती है यह जो देवता है उसको सिष्चा को मेनाट बोलता है तो कभी कहता है कि जिस तरीके से संपर यस मिनट बहेंदग कुछ बहेंद कज़ मिनट है जो वाइन गळड़ के जो शीषय है तो हो अपने बालों को जब बाल एक्दम सित धे खरह हो जाते है जिस तरीके से मैनट के बाल एक्दम सिर से आप्लिटेट इन्हें सिधे खरे रहते हैं चमकिले रहते हैं उसी तरीके से जब वह इस चल दागास में तो बादल जो है वह बिल्कुल उसी तरीके से दिखाए दे रहे थे चमकिले और इधर उदर बिखरे हुए इविन फॉम दा डिमभर्च अब दा होराइजन टो दा जैनेर साइट डिमभर्च का मतलब है किनारा मधम किनारा तो यह जो बादल है हमें से होराइजन यह यह तक उजी तक हमारे नजर जाती है उसी तरह हम देख सकते हैं ता लॉक्स अब अप्रचिंग स्ट्रॉम और यह बादल बिल्कुल उसी तरह किसे थे मेसद थे कि जहाते कि हमारे दिश्ट्री जाते हो थे बादल नजर आती है वैसे कि तूफण आने बाले है एप्रोजिंग स्ट्रॉम तूफण तूफण आने बाला है डाव डार्ज मिद्धू गित अब दा डाइंग यार्ड जब तू स्ट्री जब वो चलती है जब वो श्यीट कंने वाजम होते है तो इसमान के मैंने होते हैं तो अधिया है यहां बादल जो इस आस्मान में ऐसे भ्याली है चाले तरफ आप Sonia बर्ष की उपर एक मित्यू का गित गा रहा है, तो to which this closing night will be the dom, अभिभास्ट सेपल्चर, कैदे ही कि जही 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 तुफन चलने को तैयर होता है, वाजे ही एक अंधेरा छा जाता है, वाजे सेपल्चर, दफनने का स्थान, बादल जो प्रिथवी की उपर छा जाते है, और एक गंबुष के उरूप धारन कर लाते हैं, यसे लगते है कि एक पिशाल जो है, कबर का वहाँ बन गया हो, बादल विट अल्दे कंगेटर माइट अब वैपर्स, वैपर्स में जोते हैं, बादल जो एक अत्रित हो गए, एक अट्टे हो गए, एक अट्टे हो गए है, एक भास्ट से पलचार गंबुष बना लिया है, ऐसे लगता है कि बादलों ने जो वहाँ पे रेख, गंबुष से बना लिया है, पिश्टी को पर, सभी के सभी वह एक अट्टे हो रहे है, फॉर्मों सॉलिड अट्मस्पियार, ब्लैक रेन फावर, एन हेल विल बास्ट ओ हो है, अब कहता है कि एद जो घंबादल कालों में से जो अंदर के च्छत करेंगे और फिक बर्षा करेंगे, विल बास्ट ओ हैर, यानि फिर बहुती ब्लैक रेन फावर, बहुती बर्षा होगी, बिली जम केगी, और बर्सेंगे, और आंथ में हो कहता है कि, ओ ह्यार, मेरी पर्थना सुनो, ओ ह्यार, तो यह था इसका सेगेंड केंटो, ताव हुड इस ट्वेगेंट फ्राम हिस समर्थीन्स द्रेम्स, दा ब्लू मेडिटरियान होएर ही ले, लल्ड बाई दा कोईल आफ इस क्रिस्टालीन स्ट्रेम्स, यहां कभी कहता है कि, जो प्वेट है, ओ कहता है कि, जो ब्लू मेडिटरियान सी है, यानि जो भूमत्य सागर है, वो पूरी गर्मियों में, पूरी गर्मी भर वो सोता रहा है, और अब आकर के वेस्ट्विन ने उसे जगा दिया है, यानि वो समर्ड रिम्स, वो पूरी गर्मियों में सोता रहा, सपने लेता रहा, और अब आकर उसे वेस्ट्विन ने जगा दिया है, वो तो कहा सपना ल कहता है कि जहां पर नदियों की जो शक्स निर्मल चलदरा है वो उससे संगीत सुनाती हुई मिलती है तदा थपकिया दे के सुलाती है कोईल मिस म्यूजिक लोल मिस थपकिया दे कर सुलाना तो ऐसे कौन सी जगा है तो ऐसे कौन सी जगा है विसाइड पमिस आइल इन बेज़ पे यानि की पमिस आइल मिन्स आइलन्द पमिस मिन्स होता है कि जो ज्वाल मुखी के लाभ़े से बना हुआ आइलन्द पमिस आईल जो लमेखी की लावा से बना हुआ आईलेंड जो कि कहाँ पर पड़ता है जो नेपल्स में है नेपल्स के जो बेजबे है घाटी है जो इतली में ठीक है तो वहाँ पर पर पड़ता है तो उसके करीब वहाँ नदिया हुआ का के मिलती है वहाँ पर उसे थपकी द तो पुएट यहां डिस्काइब करता है कि कहता है कि जब वो सो रहता तो उसने अपने सपनों में क्या देखा वो देखता है कि उल्ड पैलेसेज अंड टावर्स पूराने महलों को और पूराने मीनरों को जो कि जब जुएल मोखी विसपोड़ुआ था तो उसके साथ ओ भेकर के यानि तुट करके वो पूराने महल और वो टावर्स समुद्रे के करत में चले गई हैं अंदर समुद्रे में वो समावई है अब जो लहरे है, waves intenser day, जो लहरे को प्रकाश है, वो उनके उपर पर रहा है, निचे उसमें कापते हुए प्रतित हो रहा है, यानि कि जो लहरों का प्रकाश है, जो तीब्र प्रकाश है, इंटेंसर डे तो उसका उसका जो तीप्र तेज रोश्णी है वो उनको पर पर रहा है और उन लहरों की बीच में से वो कबते हुए मैसिस हो रहा है कबते हुए दिखाई दे रहे हैं क्या पैले सेशन डावर्ड आगे कहता है अल ओबर्गून उनके उपर अलजे और पूल है जो फ्लावर्ड आगे कहता है जो समद्र के अंदर होते है उन्होंने एक पैले सेशन को टावर्ड को पूरी तरीके से डख लिया है यानि उसके उपर इतने दिनों से पड़े हुए अंदर कि उनके उपर घास काई और जो समद्रे फ्लावर्ड से वो गई है जो स्वीट दा सेंस, फैंस, टिक्चरिंग देम जो संसेस है उनके खुशबुश से बेहोष हो जाएंगे इसका मतलब यह है कि उनके खुशबुश है वह चारों तरफ अंदर इतनी तेजी से फैली हुई है इसे लगता है कि उस खुशबुश से जो हमारे जो सुमने वाली इंद्रिया है उनके लागभग मधोश हो है डाव फॉर्फू Rainbow Reividades लेवल पावर्ड्सु अब जो c्छांट बनें जो पानी है अब तुम उसको उपर से बिज़ार दी हो तो उसके जो पानी जे उसमें जो हलचल मचा देते है clip themselves into chasms और उस पानी को चीड़ना into chasms means होते हैं दरवे या दरार उस पानी को तुम दरारों में लहरों में बाड़ देते हो दर्रे दरार बना देते हो उसमें रस्ता बना देते हो while far below the sea blooms and the oozy woods which are the sapless folies of the ocean no जब तुम उसके उपर से गज़रते हो तो नीचे जो sea blooms है जो समुद्री flowers से जो full है और oozy woods जो समुद्री के कीचर में oozy woods oozy mean होता है कीचर उसमीर से होते है बनाश्पतिया और जो बनाश्पतिया है which were the sapless folies of the ocean यानि जो समुद्री जबन स्पतिया और जो फ्लावर्स होते है वो sapless या जीबन का जो रश है जीबन देने का जो रश है उससे राइध होते है उनमें ऐसा कुछ भी रश नहीं होता folies में उन्हीं पतिया जीबन दाई नहीं होते अब दे ओस्चियान जो उसकी सी ब्लूम्स है ओजी उड्स है वो अपने पत्तो को गिरा देते है folies में पत्तो को गिरा देना know thy voice and suddenly grow grey with fear अब जब वो तुमारी आवाज को सुनते है तो उससे पैचनते है तो अचानक से वो डर के मारे grow grey वो सभित पढ़ जेते है दूबले पढ़ जेते है tremble and spoil themselves oh here और वो टर्स एक अपने लगते है tremble and smell का अपना spoil themselves और अपने आपको गिरा देते है मिनस पत्तिया नीचे ज़ड ज़ते है तो इहाँ पे कभी पत ज़ड का जो मौसम होता है autumn जो होता है ओ वडन करता है कि जिस तरह कि प्रथी पर उसका प्रभवाब पड़ता है पिर पौदवा पर प्रथा प्रभवा पाड़ता है बेलकुल वाइस्ता ही प्रभव जब समुद्री की अंदर जो बनस्पतिया होता है उस पर भी पड़ता है जब आटाम आता है वे स्ट्विन चलते है तो समुद्री की अंदर की पतिया भी ज़ड़ जाते हैं कल जाते हैं चलो नेक्स केंट में जलते है इस केंट में थोरा सा पर्सेनल टॉच है यदि में एक एक डेड़ लिव होता एक मृत मित पतिया होता दम आते होता तुम मुझे अपने साथ ले जाते अगर मैं एक लेहर होता तो मुझे भी तुम्हारी पावर शक्ती मिल जाते and share the impulse of thy strength और मैं तुम्हारी शक्ती का भागीतर बनता only less free क्या हो अगर मैं शक्ती तुम्से फुरी कम होते then the whole uncontrollable अब तब हम तोनों ही आन्यांत्रम करी होते uncontrollable होते जैसे तुम uncontrollable हो यह जिस पर कोई नियांत्रा नहीं किया जा सकता जैसे तुम हो ऐसे ही मैं भी होता if even I were as in my boyhood and could be अगर यह पोईट कहता है कि यदी मैं अपने boyhood बच्पन में होता तो and could be the comrade of thy wonderings over heaven तो मैं तुम्हारा साथी होता comrade means साथी तो मैं तुम्हारा साथी होता और तुम्हारा साथी heaven यह बादलों में गुमता रहता wonderings means निरुद्देश से गुमना अगर मैं अपनी boyhood में होता बच्पन में होता तो मैं तुम्हारा साथी होता और बादलों में गुमता रहता as then when to outstrip the sky speed और तब तब बच्पन में when to outstrip the sky speed not outstrip means आगे निकल जाना और हो सकती कि तब मैं तुमसे भी आगे निकल जाता outstrip means होता है आगे निकल जाना हो सकती है कि जब आपने बच्पन में हो जाता तो तुम्हारा साथ कुमता रादलों में तुमसे भी आगे मैं निकल जाता scar-seивал vision I would never have striven I would never have striven कहता है कि यदी में यह जो vision है यह जो द्रिश्टी है मेरी ऐसे लगता है कि यह असरत्त है लेकिन फिर भी इसके साथ सत्ते होने की समावना है यह सत्ते प्रतित होता है same division सत्ते प्रतित होता है कि मैं तुम से आगे निकल जाता I would never have striven as does with the in prayer in my sure need वो कहता है कि यादी मुझे इस शक्ती की अभशक्ता नहीं होती striven means यसना तुम यसना क्यों करता कि तुम मुझे शक्ती दो as does with the in prayer in my sure need क्योंकि मुझे sure need की मतलब होता है urgent need अती अभशक्ता है emergency need मुझे बहुत ही अभशक्ता है इसलिए मैं तुम्हें यह आचना कर रहा हूँ मैं prayer कर रहा हूँ oh lift me as a wave hey west twin क्या बोलते है oh lift me as a wave hey west twin तुम मुझे एक लहर की तरह उठाओ अलीफ एक पत्ती की तरह उड़ा ले जाओ अपने साथ एक cloud एक बदल की तरह मुझे ले जाओ अपने साथ साथ ले जाओ ले चलो I fall upon the thorns of life मैं जो जीवन के जो thorns में काटे of life जो जीवन के जो काटे है जो दुख है जो असे नहीं है दुख दर्द है मैं उन में घिरा हुआ परा हूँ मैं उस पे उठ पूस को पर गीर परा हूँ I bleed बील मिस होता है रक्त रंजित होना बात इहां असन यह कस्ट कि मेरे जो आत्मा है वो बहुत ज्यादा कस्ट जिल रहा है तो मुझे अपने साथ एक लहर की तरह एक पत्ती की तरह बुठाओ आपने साथ ले जाओ I heavy weight of ours has changed and bought जो सधियो पुराने जो रस्मे है जो रिवाजे है उनका जो weight है ऐसे ही रिवाजे है और रस्मे जो की किसी काम की नहीं है और जो इंसान को बांद के रखते है जो बुराईया है हम उनसे जक्रे पड़े है उनसे उल्जे भुए पड़े है उसमें जुके फे पड़े है, उनसे बधे पड़े है वान टू लाइक दी मैं भी तुम्हारी जैसा बनना चाहता हूँ बिल्कुल तुम्हारी जैसा कैसा टेमलेस एंड स्विप्ट एंड प्राउड टेमलेस मीम्स बिल्कुल जंगली, तेज, प्रभाब शाली टेमलेस जंगली, जो किसी की बात न सुने, स्विप्ट एंड प्राउड, प्रभाब शाली, कर भी थी मैं भी तुम्हारी जैसा बनना चाहता हूँ, मुझे भी अपना जैसा बना लो चलो, लस्ट कैंट है, हम फिप्ट कैंटो को एक्स्प्रेन करेंगे ठीक है, यह इस पोईम का लस्ट कैंटो है, तो चल यह शुड़ो करते हैं देखो, पहले ही बता दिया, जो फास्ट, इस पोईम का जो फास्ट त्री कैंटोस है और लास्ट त्री कैंटोस जो है, वो है, वो परसनल टाच लिये होए कैंटोस है यह थोड़ी से परसनल है यह पोईम ने अपने बारे में अपने बिशेश को इसमें बताया गया है कि वो वो वेस्ट टूम के साथ मिल कर क्या करना चाते हैं, उसका शक्तियों को क्यों पाना चाते है, तो फेर्ण साम स्टर करते हैं चलो, फिप्थ कैंटोस इस केंटो में poet वो चुनुक्र से prayer करता है make me the liar even as the forest is मुझे अपना liar बना लो liar या होता है बीना एक ऐसा वारे जंत्र जो की जो कि तारों से बसता है एक बीना कैसे तो बीना की तरह होता है तो मुझे अपना liar बना लो even as the forest जैसे कि तुमने forest को बनाया है, जैसे कि तुम जब forest से घुजारते हैं उसमें अपने शक्ति भर देती हो तो वह भी उसके जो पेर है, वो संगित की तरह बचते हैं, इसी तरीके से मुझे भी अपना तरह लायर बना लो, मुझे भी अपने शक्तिया दे दो, जिस तरीके तु यहा, गीर रहे है, यहां पत्त के मतलब है उसकी जो उम्रे है, वो जो ढटल रहे है उसकी जो जेवन समव बढ़रा रहे है जिस सीद प्रकर से जिस प्रकर से फोरेस्ट के जो पेर होते है उनके जो पत्ते है वो आटम में गिर जाते है उसी तरीके से उससे अपने तूलेना करते है वो पोईर करते है क्या हुआ आगार मेरी उम्र धल रही है और मेरा जियोवन खतम हो रही है बेगल उसी तरीके से फो तुमल्ट अब दे माइटी हर्मोनी इस विल टेक फंब बोथ अडिफ अटमनल टॉन, शूइट तो इन सादनेस। पुएट कहता है कि यादी जो है उनके उपर से गुजर की उनकी उपर से यानि की फॉरेस्ट और पुएट उन दोने के उपर से अगर वेस्ट विन गुजरेगी तो वेस्ट विन का जो तेज जोका है जो बहुत तेज जोका है उससे जोका है तो उस संगित की एक गुंजन की समन लगेगा, एक ऐसा कोला हल उत्पन होगा टिमल्ट मिल कोला हल, एक ऐसा कोला हल उत्पन होगा जो बिल्कूल संगीत की तरह होगा, लेकिन वो जो संगीत का जो गुंजन होगा, वो जो संगीत निकलेगा, वो कैसा होगा डिप autumnal tone, sweet tone in sadness लेकिन फिर भी वो किस से होगा उदासी से होगा भरा होगा कि वो उन दोनों का उपर से जब गुजरेगी तो भले ही वो संगीत उत्पन हो लेकिन दोनों ही जो है वो जो संगीत का जो गंजन होगा वो जो संगीत निकलेगा वो उदासी से भरा होगा क्यों होगा उदासी से दोनों ही पच्छड के प्रभवप से गुजर रहे हैं इन्दी पच्छड में जो दुख महिसस होता है पेरों से तो पत्ते ज़र जाते हैं और जो पोएट है उसका जेवन गुजर चुका है गुजर रहा है दिरे दिरे और उसके उम्र खतम हो रहा है इसलिए वो जो संगीत क जो गुजर रहे हैं वो पहुत उदसी वहरा रहता है क्योंकि दोनों ही एक गहरे दुख से पक्छर के दुख से गुजर रहे हैं बीदव स्पिरिट फ्यार्स माइ स्पिरिट बीदव मी इंपेट वास्वान बीदव स्पिरिट फ्यार्स फ्यार्स प्रचंड प्रहत अधिक अब वो उससे वेस्विन से प्रेयर करते है कि मुझे जो तुम्हारी अंदर जो प्रचन्द सहस भड़ा हुआ है उससे मुझे दे दो माई स्पिरिट उससे मेरा सहस बना लो या जो तुम्हारा नसक्ती है जो सहस है उससे मुझे दे दो मेरे अंधर भी उससे भर दो बीदाव मी और मुझे अपना जैसा बना दो इंपेट्वास्वान जैसे कि तुम हो अनियंत्रन इंपेट्वास का मतलब होता है अनकॉंट्रलेबल जैसे तुम अनकॉंट्रेबल हो अनियंत्रिन हो उसे तेरे मुझे भी अपने जैसा बना लो ट्राइफ माइ डेट थॉट्स ओवर दाइवर्स लाइक विधर लीब्स टु कुई केंट अ निव वर्थ मेरे जो थॉट्स है जो विचार है जो अब मेरे अंदर ही मर रहे है उन में उन में वीचारों को पूरी universe में पूरी ब्रहम्हरण में भैला दो बेलकुल उसी तरही के से जैसे कि तुम without lives हो चारों तरफ भैला देते हो यानि कि जो सरीगली पत्या है जो प्रिष्ट से गिर चुके हैं उन को तुम पूरे संगसर में भैला देते हो जिस तरीक से उन पत्तियों को चारो तरफ से बिगर देते हो उसी तरीक से मेरे उन बचरों को मेरे अंदर ही मर रहे है उने हैं पूरे संसर में फैला दो Too quick and a new word मेरे उन बचरों से संसर का पुनरोद्धवर होगा यानि कि उन बचरों से लोगों का उधार होगा यह सब को बता दो And by the incantation of this verse Scattered as from an unextinguished heart Ashes and sparks my words among mankind And by the incantation of this jadu या mantra This verse और मेरे जो एक कभीता है यह जो भर्स मिन्स कभीता मेरे जो कभीता है यह जो कभीता के रुपी में जो मंतर है मेरे जो मैं लिखी है यह जो शब्द है मेरे यह जो कभीता रुपी मंतर है इन से लोगों का भला हो सकता है और इनके दोरा लोगों का बताओ, अब सुन जुक आने वाला है, तो मेरे इन विचरों को, scatter means तितर बतर कर दो, फैलन दो, मेरे विचरों को चार ओर फैला दो, As from an un-extinguished heart, heart होता है भट्टी, un-extinguished में होता है अन्भुझी राग, यहनि आईसे राग जिसमें चिंगरिया बाकी है, उनको चारों तराफ फैला देते हो, बेल्गुल वाई से ही मेरे सब्द को पुरी दुनिया में फैला दो, My words among mankind, और मेरे जो वर्ट से, ओ, जो मेरे जो सब्द है, मेरे जो रचनाई है, ओ, मानबत की भले के लिए, और उन्हें उसी प्रकट से तुम चारों फैला दो, जिस प्रकट से तुम भट्टी में जो राख होता है, उसको जो चिंगरिया होती है, उसको चरों तराफ फैला देती हो, बी थ्रू माइ लिप्स टू अन अवकेंड आर्थ, और मेरे जो सब्द है, माइ लिप्स मेरे जो सब्द है, उससे इस सोई हुई प्रिथिवी को, यहनि ऐसे लोग जो सोचुके है, सोचुके है मतलब जो जिवने अपना होसला खो दिया है, जो जीवन से निराश हो चुके है, और नई उत्सव से जो उदाशीन लोग है, उन लोगों को तक मेरे ए बर्स को पहचा दो, उससे कहो कि अब नया जीवन नवजुकाने वाले है, और सरीकठेने समप्त होने वाले है, प्रवक्षिम मतलब भविश्यवानी, ट्रामपेट में इस एक बाजा होता है, पहले जवने जब लोग कुछ बोलते थे, या किसी राज्या के किसी विचारों को लोगों के समने रखते थे, तो उसमें करते थे, तो मेरे इन विचार जो है, इनके भविश्यवानी कर द हो कि अब ने जुक आने वाले है, ओ विन्ट, ओ विन्ट, ओ विन्टर कम्स, कैन स्प्रिंग भी फार वाहिंड, यदि विन्टर आते है, जो सीद्री तु आते है, तो क्या उसके बाद स्प्रिंग नहीं आते, यानि जो सीद्री तु आते है, तो उसके बाद रिंग स्प्र आता है कहने के तकषब पर यह है कि यहां जीवन से रिल्लेटेड है कि इस dn know ये है यह question है last में छुड़ा है कि इस questions को rhetorical questions कहता है इस तरिको question पोर het跳irim questions ही इही basis न thought है कि उनका इस answer होते है तो yes में होता है यह पिर no में होते है ऎर पूशने गा कोई मतलब नहीं होता सबको उनका answer पता है यदि शीद्रितू आते हैं तो सीतुत के बाद बसंत भी आता है तो कहने का ताथ पर यह है कि यदि जीवन में दुख आते है तो दुख के बाद सुख भी आता है इसी तरीके से जो हमारी समाज है जो हमारी पिथी भी है यह हमेशा एक जैसी नहीं रहेगी हमेशा इसमें बदलाव होते रहते हैं दुख के बाद सुख और सुख के बाद दुख यानि अंध्यरे के अंधिकार के बाद रोश्नी हमेशा ही नया सवेरा आता है तो अब हम इसको फिगर आव इस पिश का बात कर लेता है make me the liar even as the forest is this में क्या it में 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 अग्यरे किया ही आता है घर्ड़ोर्यवर्टूर्टूर्टूर्च। एकसमेली as from an unstinguished heart that says similarly if winter comes can it's really far behind a rhetorical question hey so this was the poem thank you see you in your next class